नमस्कार, cooking with Neeru में आप सबका स्वागत है। आज की मेरी रेसिपी है methi matar malai. बिल्कुल restaurantstyle में मैंने आज इसको बनाया है और इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी है और खाने में बहुत ही डिलीशियस टेस्टी है। स्टेप बाय स्टेप आप मेरी इस पूरी रेसिपी को फॉलो करिए और बनाइए। देखते हैं कैसे बनाते हैं हम methi matar malai बिल्कुल restaurantstyle में। सबसे पहले मैंने methi को साफ करके रख लिया है, इसके डंठल तोड़ लिए और धो लिया है।
मैंने लगभग 1.5 कटोरी methi को बारीक बारीक काट लिया है। साथ में हमने लिए 250 ग्राम matar के दाने हैं मेरे पास, जो मैंने छील कर साफ करके रख लिए हैं। और साथ में हम 3 टमाटर, 8 से 10 काजू, 1 प्याज, 1 हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक, इसका इस्तेमाल करेंगे ग्रेवी बनाने के लिए। तो आइए बनाना शुरू करते हैं methi matar malai.
सबसे पहले मैं matar को बॉईल करूंगी। एक पैन में मैंने 2 गिलास पानी ले लिया है, उसमें हम matar को बॉईल करने के लिए रख देंगे। साथ में मैं इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी शक्कर भी ऐड करूंगी, जिससे इसका कलर बहुत सुंदर आएगा और मिठास भी बनी रहेगी। अब हम इसको ढक्कन से ढककर बॉयल होने के लिए रख देंगे। दूसरे पैन में हम 1 चम्मच ऑयल लेंगे और इसमें हम methi को शैलो फ्राई कर लेंगे, जिससे कि methi गल भी जाएगी और साथ में हमें ग्रेवी में इसको ज़्यादा देर पकाना नहीं पड़ेगा और इसका कलर भी हरा बना रहेगा। इसको हम चलाते हुए अच्छी तरह 2 से 3 मिनट तक भूनेंगे। हल्की आंच पर चलाते हुए हम भूनते रहेंगे। देखिए methi इस तरह से भुन रही है। इसको हम छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो इसको जलने का डर रहेगा। चलाते हुए ही हम इसको भूनेंगे। लगातार हमें इसे चलाते रहना है। methi भुन गई है, अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी। बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसको साइड में रख देंगे।
मीनवाइल matar को भी चेक कर लेते हैं कि matar हमारी गली है कि नहीं गली है। अभी थोड़ी सी कच्ची है, अभी मैं ढककर इसको और बॉयल होने देती हूँ।
अब हम एक कढ़ाई में 1 बड़े चम्मच तेल लेंगे। इसमें मैं ऐड करूंगी एक प्याज, जिसको मैंने मोटा काट कर रख लिया है। इसको हम भूनेंगे जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए और पिंकिश हो जाए। साथ में डालेंगे 8 से 10 काजू, इनको भी हम साथ में फ्राई कर लेंगे। साथ में एक हरी मिर्च जिसको मैंने काट लिया है और साथ में ही लगभग 1 इंच अदरक, ये भी हम इसमें डालेंगे और साथ में भून लेंगे। इनको हम अच्छी तरह गलने तक पकाएंगे। साथ में डालेंगे 3 टमाटर, जिनको भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है, क्योंकि हमें ग्रेवी के लिए भूनना है और इसको हम बाद में ग्राइंड करेंगे। तो अभी हमने इसको बारीक नहीं काटा है, मोटा मोटा ही काट लिया है। अच्छी तरह टमाटर के गलने तक हम इसको भूनेंगे।
आंच को हल्की और तेज करते रहेंगे आवश्यकता के अनुसार। साथ में हम डालेंगे 1 चम्मच नमक। नमक डालने से टमाटर जल्दी गल भी जाएंगे। साथ में हम डालेंगे हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और लगभग 1 चम्मच धनिया पाउडर। मसाले पहले भून लेंगे तो हम जब इनको ग्राइंड करेंगे तो बहुत स्मूथ ग्रेवी बनेगी। अच्छी तरह भूनते हुए हम इसको चलाएंगे। matar को भी चेक कर लेंगे, matar बॉयल हो गई है। अब मैं इसको एक छलनी में निकाल लेती हूँ और साइड में रख देती हूँ।
टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, मसाले भुन गए हैं। अब मैं इस फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और इसको हम 5 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद मैं इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लूँगी। तो हमने अच्छे से स्मूथली ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। हम 1 चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और इसमें ऐड करेंगे लगभग चौथाई चम्मच जीरा। जीरे को भूनने देंगे। इसको अच्छी तरह चलाते हुए हम 2 मिनट भून लेंगे। वैसे तो हमने इसको भून कर ही पीसा था, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड करा है जिससे मसाला जले नहीं और अच्छी तरह भुन जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर लगभग आधी चम्मच, और साथ में हम थोड़ी सी इसमें केचप भी ऐड कर देंगे। चाहे तो आप शक्कर या शुगर भी ऐड कर सकते हैं, जिससे थोड़ी मिठास और अच्छी आ जाएगी। और इसमें अब हम ऐड करेंगे जो methi हमने फ्राई करके रखी हुई थी, और साथ में matar, बॉईल करी हुई matar जो हमने बॉईल करी थी। अच्छी तरह चलाते हुए हम इसको पका लेंगे लगभग 2 मिनट। और जब बॉयल आने लगेगा तब हम इसमें इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है जो हम बना रहे हैं methi matar मलाई, मलाई हम इसमें ऐड करेंगे। घर की फ्रेश मलाई जो दूध के ऊपर आती है वही हम ऐड करेंगे। बाजार की क्रीम इसमें ऐड नहीं होती है, उससे वो फ्लेवर नहीं आ पाता है जो घर की फ्रेश मलाई से आता है। तो ये मैंने 1 कटोरी घर की फ्रेश मलाई ली है, आज के ही दूध की ये ताजा मलाई है। इसको मैं इसमें धीरे धीरे ऐड करूंगी।
तो रेस्टोरेंट में वैसे आजकल दो तरह का methi matar malai मिलता है, वाइट ग्रेवी वाला और रेड ग्रेवी वाला। तो आज मैंने रेड ग्रेवी वाले methi matar malai की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करी है। आप चाहें तो इसको बिना टमाटर के भी बना सकते हैं। तो वाइट ग्रेवी वाला methi matar malai तैयार होता है। ये देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है। अब इसको मलाई मिलाने के बाद 1-1.5 मिनट और पका लेंगे, जिससे कि सभी चीजें अच्छी तरह आपस में मिक्स हो जाएं। एक चीज और स्पेशल इंग्रेडिएंट यूज करा जाता है, बड़ी इलायची। तो मैंने क्योंकि अपना गरम मसाला घर में ही पीसा हुआ है और उसमें मैंने बड़ी इलायची भी साथ में पीसी हुई है, तो इसलिए मैंने अलग से ऐड नहीं करी है। गरम मसाला मेरा घर का ग्राइंडेड बड़ी इलायची के साथ है। तो आप अगर गरम मसाला बाजार का यूज कर रहे हैं तो इसमें बड़ी इलायची का यूज जरूर करें, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। चम्मच शक्कर भी ऐड कर रही हूँ, जिससे थोड़ी मिठास और आ जाए। और अब हमारी methi matar malai सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। मैं फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ। परांठे, पूरी, रोटी किसी के भी साथ आप इसको एंजॉय करें। बहुत स्वादिष्ट restaurantstyle methi matar malai तैयार है।
methi matar malai बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकॉन भी जरूर दबाइए। Thank you.